नमस्कार, मैं हूं गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number one news channel clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में। सरकारी कर्मचारियों अधिकारियों के लिए जरूरी खबर, पदोन्नति में आरक्षण पर ताजा अपडेट। मध्य प्रदेश के सरकारी कर्मचारियों और अधिकारियों के लिए काम की खबर है। कर्मचारी अधिकारियों को पदोन्नति में आरक्षण के लिए अभी और इंतजार करना पड़ेगा। पदोन्नति में आरक्षण मामले की सुनवाई एक बार फिर से आगे बढ़ गई। सुप्रीम कोर्ट अब दो सप्ताह बाद सुनवाई करेगा। उम्मीद है कि अक्टूबर से पहले सालों से लंबित पदोन्नति में आरक्षण का मामला सुलझ जाएगा। इससे पहले दो बार तारीख आगे बढ़ाई गई। राज्य के कर्मचारियों और अधिकारियों की पदोन्नति में आरक्षण पर छह साल से रोक लगी है। ड्रोन और चौदह वॉच टावर से की जाएगी झांकी, मार्ग की निगरानी, महिलाओं की सुरक्षा पर रहेगा ज्यादा ध्यान। मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में गणेश चतुर्थी का त्योहार बड़े ही धूमधाम के साथ मनाया जाता है। वहीं गणेश जी को अलविदा भी बड़े ही धूमधाम से कहा जाता है। दरअसल आनंद चतुर्दशी के लिए इंदौर में झांकियां निकाली जाती हैं, लेकिन बीते दो साल कोरोना महामारी की वजह से झांकियां नहीं निकाली गईं। पर इस साल कोई भी प्रतिबंध नहीं होने की वजह से अनंत चतुर्दशी पर झांकियां निकाली जाएंगी, जिसको लेकर प्रशासन काफी कड़ी सुरक्षा व्यवस्था कर रहा है। नगरीय प्रशासन विभाग ने जारी किया आदेश, पंद्रह दिन में पूरा करे सर्वे का काम। मध्य प्रदेश में एक बार फिर से सरकार गलत तरीके से बनी बिल्डिंग्स को लेकर सचेत हो गई। दरअसल इसके लिए सर्वे का काम शुरू कर दिया गया। बिना परमिशन नक्शे वाली बिल्डिंग का सर्वे शुरू किया गया। इसके लिए नगरीय प्रशासन विभाग द्वारा पंद्रह दिन का समय दिया गया है। पंद्रह दिन के भीतर मध्य प्रदेश में ऐसी बिल्डिंग्स का पता लगाया जाएगा जिसे गलत तरीके से निर्मित किया गया। वहीं विभाग द्वारा प्रदेश के सभी नगर निगम कमिश्नर, नगर पालिका, नगर परिषद सीएमओ को लेटर लिखकर कार्रवाई करने के निर्देश दिए गए। पेंशनर्स के पेंशन फैमिली पेंशन अनुकंपा भत्ता पर आई बड़ी अपडेट। पेंशनर्स के लिए सरकार की तरफ से फिर पेंशन विभाग ने नवीन आदेश जारी कर दिए गए हैं, जिसमें अनिवार्य सेवानिवृत्ति दिए जाने संबंधित महत्वपूर्ण दिशा निर्देश जारी किए गए। अनिवार्य सेवानिवृत्ति, बर्खास्तगी और सेवा से हटाने के बाद अनिवार्य सेवानिवृत्ति पेंशन अनुकंपा महत्वपूर्ण दिशा निर्देश जारी किए, जो सभी विभागों को मान्य करना अनिवार्य होगा। नवीन कार्यालय ज्ञापन परिपत्रों की ओर ध्यान आकर्षित किया गया है, जिसमें भारत सरकार न्यूनतम के लागू न होने के निर्देश जारी किए गए थे। साल भर मुफ्त में करना चाहते हैं सभी टाइगर रिजर्व में बाघों का दीदार, बस करना होगा ये काम। बाघ के लिए मध्य प्रदेश पूरी दुनिया में चर्चित है। मध्य प्रदेश के कुछ राष्ट्रीय उद्यान ऐसे हैं जो बाघों को देखने के लिए काफी ज्यादा फेमस हैं। अगर आप भी करीब से बाघों के साथ कई तरह के जानवरों को देखना चाहते हैं तो मध्य प्रदेश के नेशनल पार्क में जा सकते हैं। आज हम आपके लिए अच्छी खबर लेकर आए हैं, क्योंकि अब आप आसानी से गोल्डन पास बनवाकर साल भर तक टाइगर रिजर्व की सैर कर सकते हैं।
एमपी में बिना परमिशन के बनी बिल्डिंग्स का सर्वे, नगरीय प्रशासन विभाग ने पंद्रह दिन में मांगी रिपोर्ट। मध्य प्रदेश में बिना परमिशन या नक्शे को छोड़कर बनी बिल्डिंग्स का सर्वे शुरू हो रहा है। पंद्रह दिन में सर्वे कर ऐसी बिल्डिंग्स का पता लगाया जाएगा जो गलत तरीके से बनी हो। नगरीय प्रशासन विभाग ने प्रदेश के सभी नगर निगम कमिश्नर, नगर पालिका और नगर परिषद सीएमओ को लेटर लिखकर कार्रवाई करने को कहा। मध्य प्रदेश के इंदौर और जबलपुर में चार महीने के भीतर आगजनी की दो बड़ी घटनाएं हो चुकी हैं। इंदौर की रेजिडेंशियल बिल्डिंग और जबलपुर के प्राइवेट हॉस्पिटल में आग लगी। विद्यार्थियों को जेईई एडवांस के परिणाम का इंतजार 11 सितंबर तक आ सकते हैं। ज्वाइंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन एडवांस परीक्षा देने वाले विद्यार्थियों को अब परिणाम का इंतजार है। इसकी घोषणा को लेकर नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने अभी तक कोई जानकारी नहीं दी, लेकिन विशेषज्ञों का कहना है कि अब कभी भी परिणाम जारी हो सकते हैं। 11 सितंबर तक परिणाम जारी होने की बात कही जा रही है। जेईई एडवांस में देश भर से करीब ढाई लाख और इंदौर से तकरीबन तीन हजार विद्यार्थियों ने परीक्षा दी थी। जिन विद्यार्थियों को जेईई मेन में परीक्षा दी गई थी उन्हें निन्यानवे परसेंटाइल से ज्यादा अंक प्राप्त हुए थे। उन्हें उम्मीद है कि आईआईटी में जाने का मौका मिल सकता है। भारत जोड़ो यात्रा को लेकर प्रदेश के कांग्रेस कार्यकर्ता करने जा रहे ये आयोजन, जगह जगह पर होंगी सभाएं। कांग्रेस नेता राहुल गांधी द्वारा भारत जोड़ो यात्रा आज कन्याकुमारी से शुरू होने वाली है। वहीं इस यात्रा का प्रसारण करने के लिए भोपाल जिला कांग्रेस आज सर्वधर्म प्रार्थना सभा का आयोजन करेगी। मिली जानकारी के अनुसार ये सभा शाम चार बजे से न्यू मार्केट में शुरू होगी। इसके साथ ही मध्य प्रदेश में कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा का सीधा प्रसारण एलईडी के द्वारा दिखाया जाएगा। साथ ही आज प्रदेश के सभी जिलों विधानसभा ब्लॉक स्तर पर सर्वधर्म प्रार्थना सभा का कार्यक्रम होने जा रहा है। प्रदेश में अब कलर कोड के हिसाब से होगा ऑटो का संचालन, बनाई गई नई नीति। मध्य प्रदेश में अब सभी प्रकार के ऑटो का संचालन कलर कोड के हिसाब से होगा। ये कलर कोड उस क्षेत्र के परमिट के हिसाब से निर्धारित किया जाएगा। मध्य प्रदेश के परिवहन मंत्री गोविंद सिंह राजपूत की कोशिश के बाद अब राज्य के ऑटो चालकों के लिए नीति का निर्धारण कर दिया गया। परिवहन विभाग द्वारा तैयार की गई ऑटो रिक्शा विनिमय योजना 2021 को मंजूरी प्रदान कर दी गई है। बड़ा फैसला, बेटियों को अब पूरे एक दशमलव चार तीन लाख रुपए देगी सरकार। मध्य प्रदेश में यूं तो अनेक हितकारी योजनाएं चलाई जा रही हैं, पर सबसे ज्यादा ध्यान बेटियों पर दिया जा रहा है। बेटियों के जन्म से लेकर उनके शिक्षा और यहां तक के शादियों की जिम्मेदारी भी सरकार उठा रही है। बेटियों को लाभ देने के लिए एमपी सरकार कई योजनाएं चला रही है, जिसमें सबसे ज्यादा प्रमुख है लाडली लक्ष्मी योजना। इस तरह योजना में बेटियों को अब एक दशमलव चार तीन लाख रुपए दिए जाएंगे। तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए clean news MP को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।